इस फिल्म में दोनों की कैमिस्ट्री को लोगोंने खुब प्यार दिया लगबग एक दशक बाद भागेशिरी ने फिल्म थलाईवी से फिल्मों में वापसी कर ली है लेकिन उनके फैंस के मन में अभी भी ये सवाल है कि आखिर उन्होंने इंडस्री क्यों छोड़ी थी जिसकी वजह बताते हुए भागे शिरी ने कहा कि इसके पीछे उनकी सिहत संबंधी दिक्कत थी हाली में दिये एक इंटर्विव में भागे शिरी ने बताया कि साल 2014 और 15 में टीवी शोओ लोट आओ त्रिशा की शूटिंग चल रही थी इसके चलते मैं अपने सीधे हाथ को मूव नहीं कर पा रही थी लगबग एक साल के बाद मेरा हाथ ठीक हो सका डॉक्टर्स ने सरजरी के लिए बोल दिया था मैं डर गई थी मगर मैंने इसे खुद ठीक किया मैंने स्टेंफोर्ड युनिवर्सिटी से ट्यूशन एवं फिटनेज की पढ़ाही की है डॉक्टर्स के लिए भी ये बहुत शोक्ट और सर्प्राइजिंग था इस दोरान मुझे एहसास हुआ कि साधारन लिविंग से कुछ भी कर सकते हो बता दें कि भागे शिरी ने अपने टॉप के करियर में आकर शादी करने का फैसला किया और हाउस वाइफ बन गई इस पर बात करते हुए एक इंटर्वियू में एक्टर्स ने बताया था कि उनके इस फैसली ने ना सिर्फ उनके अपनों को बल्कि फिल्म इंडस्ट्री के लोगों को भी चौका दिया था साथी एक्टर्स ने कहा कि उनके पती हिमालय दासानी उनका पहला प्यार है एक्टर्स के मताबिक उनकी जिन्देगी में एक फेज ऐसा आया था जब दोनों करीब एक से डेड़ साल तक एक दूसरे से दूर हो गए थे उसी दोरान उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि वो हिमालय के बिना नहीं रह सकती ये पूरी तरह से उनका फैसला था वो शादी कर अपनी फैमली बनाना चाहती थी उनके लिए करियर से ज़्यादा परिवार को प्यार से सहज कर रखना एहम था उन्हें अपने इस निर्णे पर बिलकुल भी पच्चतावा नहीं है बता दें कि साल 1990 को भागे शिरी ने एक्टर और प्रोडूसर हिमालय दासानी से शादी की थी करियर के शुरुआत में ही भागे शिरी ने ये फैसला लिया शादी के बाद भागे शिरी ने कुछी फिलमें की वो भी अपनी पती के साथ लेकिन उनकी फिलमें हिट नहीं हुई एक इंटर्वी में भागे शिरी ने अपनी लवे स्टोरी बताते हुए कहा था कि उनकी और हिमालय की पहली मुलाकात स्कूल में हुई थी भागे शिरी ने कहा था हिमालय पूरी क्लास में सबसे शैतान थे और मैं उस क्लास की मॉनिटर थी हम दोनों क्लास के बाहर और अंदर अक्सर लड़ते जगड़ते रहते थे हाला कि तब तक हमने कभी एक दूजे को डेट नहीं किया था यहां तक कि उसने स्कूल के आखरी दिन भी मुझसे कुछ नहीं कहा भागे शरी कहती है फिर एक दिन हमाले ने मुझसे कहा कि वो मुझसे बात करना चाहता है और इसके बाद वो करीब एक हफ़ते तक मुझसे कहने की कोशिश करता रहा लेकिन हर बार पीशे हट जाता था फाइनली मैंने उसे कहा कि देखो जो कुछ कहना है कहदो मैं वादा करती हूँ के जवाब पॉजिटिव होगा इसके बाद उसने कहा कि वो मुझे पसंद करता है तो ऐसे इनकी दोस्ती प्यार में बदली और फिर दोनोंने शादी करने का फैसला लिया लेकिन फैमिली इसके खिलाफ थी भागेशिरी और हिमाले ने घर से भाग कर एक मंदिर में शादी की उनकी शादी में हिमाले के पेरेंट्स के अलावा सलमन खान और सूरज बढ़ जातिया भी पहुँचे थे हिमाले और भागेशिरी के दो बच्चे हैं भागे शिरी के बेटे अभिमन्यू की हाल ही में फिल्म मीनाक्षी सुन्देश्वर रिलीज हुई है जिसमें उनकी कोई स्टार सान्या मलोहतरा है